नमस्कार में नेहा सिंग और आप देख रहे हैं दाचौपाल पिछले दो महिनों में दो बार दुनिया के सबसे बड़े तेल उत्पादक देश साओधी अरब के सरकारी तेल कमपनी अरामको पर ड्रोन हमले ने पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया है अमेरिका और साओधी अरब दोनों इसके पीछे इरान का हाथ बता रहे हैं लेकिन इरान इससे इंकार कर रहा है आरोप प्रत्यारोपो के बीच इस हमले की जिम्मेदारी यमन में विदरोयों के गुट हुती ने ली हुती को इरान का ना सिर्फ समर्थन प्राप्त है बलकि वो उने हत्यारों की सप्लाई भी करता है इरान और साओधी अरब दोनों ही मुस्लिम देश हैं दोनों के पास सेल का अकूत बंडार है दोनों देश अमीर है फिर भी ये दोनों देश लंबे समय से एक दूसरे के खिलाफ खड़े हैं इसकी सबसे बड़ी वज़ा ये है कि दोनों ही देश इसलाम के अलग-अलग पंत को मानते हैं इरान शिया बहुल है जबकि साउधी अरब सुन्नी बहुल देश है मज़ एशिया और खाडी देशों में जब भी कोई विवाद होता है तो शिया देश इरान की तरफ मदद के लिए निहारते हैं और सुन्नी देश साउधी अरब की तरफ दोनों देशों के बीच के विवाद के इतिहास को समझने के लिए आपको शिया और सुन्नी के बीच के विवाद को समझना होगा सुन्नी पैगंबर मुहम्मद के अनुयाई है सुन्नी उन सभी पैगंबरों को मानते हैं जिनका जिक्र कुरान में किया गया है दूसरी और शियाओं का दावा है कि मुस्लिमों के नेत्रतिव का अधिकार शियत अली और उनके वंशजो का ही है आपको बता दें कि शियत अली पेगंबर मोहमद के चचेरे भाई और दामात थे दुनिया में कुल मुस्लिम अबादी में तकरीबन 85 फीजदी सुनी है जबकि शियाओं की अबादी सिर्फ 15 फीजदी है इरान और साउदी अरव में टकराव की शुरुआत सन 1989 में हुई 1989 वो साल था जब इरान में इसलामिक क्रांती की शुरुआत हुई इस क्रांती के जरिये एरान में उग्र शिया इसलामी एजेंडी की शुरुवात हुई इरान ने दुनिया भर में फैले शिया गुटों को समर्थन देना शुरू किया तो इसे सुन्ही सरकारों ने खास कर खाडी के देशों ने एक चिनोती के रूप में लिया और सुन्नी संगठनों को बढ़ावा देना शुरू किया सुन्नी संगठन अक्सर शिया नेताओं को निशाना बनाने लगे और उनकी हत्या करने लगे 2003 में जब अमेरिका ने सद्दाम हुसेन को सत्ता से हटाया तो वहां साओधी अरब ने अपना प्रभुत्व बढ़ाने की कोशिश की चुकि इराक शिया बहुल देश है तो इरान ने वहां साओधी के हस्तक्षेप का विरोध किया साल 2010 और 2011 में कई इसलामिक देशों में अंदोलन हुए और इस कारण राजनितिक अस्थिरता पैदा हुई साओधी अरब और इरान ने इस मौके का फायदा उठाने की कोशिश की और सीरिया इराक यमन जैसे देश अशांत हो उठे सीरिया ने इरान में रूस के साथ मिलकर साओधी अरब के समर्थन वाले गुट को हटा दिया उसके बाद इरान ने सुन्नी बहुल यमन में शिया गुट हुटी को समर्थन देना शुरू कर दिया जिसके बाद साओधी अरब ने यमन में जंग छेड़ दी और इसके बाद इरान के साथ उसका विवाद और बढ़ गया और दोनों देश युद के मुहाने पर आखड़े हुए अमेरिका इसराइल जैसे देशों ने इरान के खत्रे को देखते हुए साओधी अरब को समर्थन और हत्यार देना शुरू किया जवाब में इरान ने यमन के साओधी अरब के खिलाफ हुती गुट को समर्थन देना शुरू कर दिया ये वही हुतिगुट है जिसने साओधी अरव में सरकारी तेल कमपनी अरामकों पर बीते दिनों हमला किया इन हमलों के बाद एक बार फिर दोनों देश युद के मुहाने पर खड़े हैं अगर दोनों देशों में युद हुआ तो पूरे दुनिया पर इसका असर पड़ेगा क्योंकि युद के हलात में तेल की सप्लाई रुख जाएगी और तेल नहीं तो कुछ नहीं